हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आपका। और आज हम बात करेंगे हमारे विसर्ग संधि के दूसरे पार्ट पर। उम्मीद करता हूँ पिछली वीडियो आपको पसंद आई होगी और अच्छी भी लगी होगी और समझ में भी आई होगी। और उद्देश्य मेरा यही है दोस्तों, मैं आपको आसानी के साथ एक बहुत अच्छे तरीके से समझा सकूँ। हर एक टीचर का यही एक उद्देश्य होता है कि जो भी उनसे पढ़ें वो अच्छे से सीखें। तो चलिए आज शुरुआत करते हैं हमारे रूल नंबर चार पर। तीन रूल ऑलरेडी हम कर चुके हैं, ठीक है दोस्तों। बढ़ते हैं रूल नंबर चार पर। रूल नंबर चार क्या कहता है, सुन लेना मेरी बात ध्यान से। विसर्ग संधि का जो रूल नंबर चार है वो ये कहता है कि ए आ को छोड़कर, ए आ को छोड़कर, ए आ को छोड़कर, यानी ए आ के अलावा, ठीक है दोस्तों, ए आ के अलावा मैं इसके अंदर लिख रहा हूं, ठीक है, समझ गए होंगे, अलावा, ठीक है, ए आ के अलावा कोई भी स्वर आता है, कोई भी स्वर आता है ए आ के अलावा स्वर, ठीक है, ए आ के अलावा स्वर अगर आ गया, ठीक है ना दोस्तों, और फिर आ गया विसर्ग, तो हम देखना है हमें कि उसके सामने क्या है। उसके सामने अगर है कै, यानी उनके सामने क्या प्लस हो रहा है, कै हो रहा है, ख हो रहा है, प हो रहा है, फ हो रहा है और मैं हो रहा है। क, ख, प, फ और मैं का अगर योग हो रहा हो दोस्तों, तो ध्यान रख लेना हमारा जो ये विसर्ग है ये मूर्धन्य स्कार में बदल जाएगा। किस में बदल जाएगा? मूर्धन्य स्कार में परिवर्तित हो जाएगा। उदाहरण के जरिए हम इसको देखते हैं कैसे हो जाएगा, किसमें परिवर्तित हो जाएगा, मूर्धन्य स्कार में परिवर्तित हो जाएगा। किसमें? मूर्धन्य में। जैसे कि उदाहरण लेता हूं मैं पुष्कर का, किसका लेता हूं? पुष्कर का। तरीका कैसे पता चलेगा, क इधर है कि नहीं है, ऊ इधर है कि नहीं है। इसका मतलब इस स की जगह, इस स की जगह क्या था, विसर्ग था, ऊ के आगे क्या था, विसर्ग था। तो इसी यहां, यहां से तोड़ दो, जहां क है उस वाले को तोड़ दो, इसको हटाना है ना, देखो इसको ये लगाना है, तो कैसे तोड़ोगे, पू, ठीक है, कैसे तोड़ोगे, पू, और फिर लगाओगे विसर्ग और फिर योग करोगे कर का, ठीक है, पुष्कर, ठीक है, क्या करोगे, कर का योग करोगे। अब हमारा देखो तोड़ के देखते हैं, पै को तोड़ेंगे हम तो इसके अंदर ये निकलेगा छोटा ऊ की मात्रा, उसके आगे आया विसर्ग, उसके आगे निकला हमें कै दिखाई दिया, फिर है र। अब देखिए हमारा रूल, ए आ के अलावा स्वर है कि नहीं है, ए आ के अलावा हमारा स्वर है कि नहीं है उ, उसके बाद विसर्ग है कि नहीं है, इसके बाद क है कि नहीं है। तो जब क हो ए आ के अलावा किसी के आगे, तो ये किस में तब्दील हो जाता है, मूर्धन्यस्कार में तब्दील हो जाता है। अब ये स आ गया तो अब इधर क्या बच गया हमारा? ऊ बच गया। क्या बच गया दोस्तों? ऊ बच गया। इधर क्या बच गया? प बच गया। और इधर कर, इधर क्या बच गया? कर। दोनों को जोड़ दूं मैं, ठीक है। अब इसको जोड़ दो, प लिखा, ऊ लिख दिया, प ऊ की मात्रा इसमें आ जाएगी। ये प जब ऊ निकाला ये आधा हो गया था, ठीक है दोस्तों, ये क्या हो गया था? आधा हो गया था। अब पूरा करो तो ऊ इसके अंदर मिलके ये मात्रा ले लेगा। ये आधा है, इधर पूरा है, तो इसको तो मिला ही नहीं सकते क्योंकि ए चाहिए इसको तो, तो वो हमारे पास है नहीं, तो क्या हो जाएगा? पुष्कर, पु योग कर, ठीक है दोस्तों। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, एक उदाहरण और लेते हैं चतुष्फल का। क्या लेते हैं? चतुष्फल, चतुष्फल, ठीक है। अब क्या करोगे? चतुयोग फल, इस तरह से। अब आपको पता है ये स में तब्दील होगा, क्यों होगा? क्योंकि इधर क्या है? ऊ है, तोड़ के देखोगे क्या निकलेगा? ऊ। इधर क्या बच गया? तय, और इधर क्या बच गया? च। इधर क्या बच गया? फ, और इधर क्या बच गया? ल। तो देखो भाई फ है कि नहीं है सामने, फ है तो ये मूर्धन्य स्कार में तब्दील होगा, ठीक है। अब देखो, अब स इसको बदल दिया हमने, अब जोड़ दो च, तय को पूरा लिखेंगे तो ये उ ई आ इधर आ जाएगा, फिर ये स लिख दिया, ठीक है आधा, फिर ये फ लिख दिया और फिर ये ल लिख दिया, चतुष्फल, ठीक है। कुछ उदाहरण आप भी करके देखिए, उदाहरण के तौर पर मैं आपको दे देता हूं, कुछ करके देखिएगा आप। आविष्कार क्या है? आविष्कार, आवियोग का, आवियोग कार। दूसरा है आविष्कृत, आविष्कृत, ठीक है। एक उदाहरण है दुष्क्रम, दुयोग कर्म, ठीक है। कुछ उदाहरण आप करके देख लेना ये, ठीक है। बढ़ते हैं हमारे रूल नंबर नेक्स्ट की तरफ। रूल नंबर नेक्स्ट क्या कहता है वो सुनिएगा ध्यान से। रूल नंबर दो कहता है हमारा कि ए आ के, अब मान लीजिए ये तो ए आ के अलावा था, अगर मान लीजिए ए आ आ जाए, ए आ आ जाए इसके अंदर, और फिर क्या हो? विसर्ग हो, और फिर क्या हो? क हो, ख हो, ठीक है, ख, क हो, ख हो, प हो, फ हो और मैं हो, तो क्या है? प्रकृति भाव। प्रकृति भाव का मतलब क्या होता है? कोई चीज बदलती नहीं, सेम की सेम रह जाती है, उसे कहते हैं प्रकृति भाव, ठीक है। क्या बोलते हैं उसको? प्रकृति भाव। जैसे कि उदाहरण के तौर पर अगर मैं उदाहरण लूं तो जैसे प्रातः काल, क्या है दोस्तों? प्रातः योग काल, प्रातः योग काल, तो क्या बन जाएगा? प्रातः काल। ये सेम का सेम ही लिखा जाएगा, कुछ बदलाव नहीं होगा। कैसे नहीं होगा? देखो, प्रा योग तय, तय को आधा किया तो निकला ए, ए के आगे निकला विसर्ग, फिर क्या निकला? कै, ठीक, कै को आधा करूंगा तो निकलेगा आ, और किधर निकला? ल। तो देख लो अब ए के साथ विसर्ग आया तो क्या होगा? को कुछ बदलाव ही नहीं होगा, कुछ बदलाव ही नहीं होगा ना दोस्तों। तो क्या कर दोगे? जोड़ दो दोबारा से, यही प्रातः तय को पूरा लिखा, ये ए इसमें आ गया, ये लगा दिया इधर, और फिर कै में ए जोड़ा तो कै में ए जोड़ा आ, का बन गया, और ये क्या बन गया? ल, प्रातः काल। ठीक है दोस्तों, इस तरह से आप भी कुछ कर लेना। जैसे मनः प्रसाद, मनः प्रसाद, मनः प्रसाद का संधि विच्छेद क्या होगा? मनः योग प्रसाद। ठीक है, मनः प्रसाद का क्या होगा? मनः प्रसाद एक है, अंतःपुर, मनः कामना, रजय कण, मनः कामना, मनोकामना कोई शब्द ही नहीं है हिंदी में, ध्यान रख लेना। ठीक है, ये इसके ऊपर नहीं लगाना है। मनः कामना, तो इसका क्या हो जाएगा? मन है योग कामना। दूसरा एक और है, अभी अभी मैंने बताया था रजय कण, रजय योग कण, इसका क्या हो जाएगा? रजय कण। तो ये इस तरह से दोस्तों हम इसको लिखते हैं। ठीक है, ये हमारा रूल नंबर था आज का पांचवा। रूल नंबर छह देखिएगा क्या कहता है। ए आ सीख लिया अब अब लेकिन दोस्तों मैं कुछ आपको अपवाद बताता हूं इन्हीं के बारे में। क्या बताता हूं? अपवाद बताता हूं, अपवाद, ठीक है, जिसके कारण ये रूल वहां पर काम नहीं करते। अपवाद, अपवाद हैं दोस्तों, एक तो नमस्कार, एक है पुरुष का, एक है पुरस्कार, ठीक है, इस तरह एक है सरोकार। ठीक है, क्या क्या नाम है? एक है नमस्कार, एक है पुरस्कार और एक है सरोकार। ये कुछ अपवाद हैं, इनका क्या होगा? नमय योगकार, नमस्कार। इसका क्या होगा? पूरा योगकार, पुरस्कार। और इधर क्या होगा? सरय योगकार। ये कुछ अपवाद हैं। क्यों यहां पे रूल काम नहीं करता? देखो ए के हैं, यहां मैं से निकलेगा ए, रे से निकलेगा ए, रे से निकलेगा ए, सामने क है तो भी क्या है, ये बदलता है, फिर भी क्या है, इसमें से आ जाता है। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ क्या है हमारे अपवाद हैं दोस्तों। ठीक है, क्लियर मेरी बात? तो मैं कह रहा हूं ना, आपको बता दूंगा जो जो चीजें अपवाद होंगी, टेंशन नहीं लेने का हमें। आगे बढ़ते हैं।
चीज़ें तो कुछ याद ज़्यादा लंबा चौड़ा खेल नहीं है, मुझे भी हिंदी कम आती थी पहले और आज मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। देखो सिर्फ सीखने का ही तो फ़र्क, आप सीखिए, मेहनत कीजिए, हम ज़रूर सीखेंगे, कोई चीज़ मुश्किल नहीं है if we want to get learn, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए रूल नंबर छः क्या कहता है। रूल नंबर छः की बात कर रहे हैं दोस्तों। अब बात आती है जब अयोगवाह है, यानी ए आए और उसके साथ क्या हो, वर सॉरी विसर्ग हो और सामने ए के अलावा कोई स्वर हो तो जो विसर्ग है वो लोप हो जाता है। क्या हो जाता है? लोप हो जाता है। क्या रूल नंबर छह क्या कहता है? ए हो उसके साथ विसर्ग हो और सामने ए के अलावा कोई स्वर हो, ए के अलावा स्वर, ए के अलावा स्वर, यानी टोटल दस होने चाहिए ए को छोड़कर। तो ये जो विसर्ग है इसका क्या हो जाता है दोस्तों? लोप हो जाता है। क्या हो जाता है? लोप हो जाता है। कैसे होता है लोप? तो कुछ एक उदाहरण करते हैं, जैसे ततैव, पयाधि, पयादि, ततैव, पयादि, अतैव। तो देखिएगा कैसे। अतैव एक उदाहरण है पयादि, एक उदाहरण है ततैव, कोई सा ही ले लो एक इसमें से। अब देखो दोस्तों हमें क्या करना है, लोप हुआ है तो अब जब संधि को तोड़ेंगे, संधि संधि जब हम करेंगे, इनको तोड़ेंगे तो क्या होगा? अतः योग एव, पय योग आदि, पय योग आदि, ततः योग एव। ठीक है दोस्तों, कैसे? यहां पर देखिएगा क्या है रूल, ए को तोड़ेंगे, ए को तोड़ेंगे, ठीक है, फिर इधर क्या निकलेगा? तय, तय को तोड़ दिया, ये लो ए निकल गया, ए के आगे निकला विसर्ग। मैं ये ए रेड में लिखूं तो बहुत अच्छा समझ में आ सकता है आपको, जो रूल है वो ए आ गया ना, लेकिन यहां क्या है, ए के अलावा कोई भी स्वर आए, ठीक है, ध्यान रख लेना, ए के अलावा कोई स्वर आता है तब, ठीक है। तो अतः अब क्या है, ध्यान रख लेना, सामने होना चाहिए, इधर तो ए है ही, ये आ गया ना, ये देखो ये आ गया, ठीक है, इधर ये आ गया। अब प्लस सामने क्या है, ए है, देखो ए है, क्या है, ए है, और फिर क्या है, वह है। तो मैं इधर ऐसे लिख देता हूं, ठीक है। अब दिख रहा होगा आपको रूल हमारा, देखिए ए के सामने ए के अलावा स्वर, ए के अलावा ए है ना, तो क्या है, इसका क्या हो जाएगा, लोप हो जाएगा। क्या हो जाएगा, यानी लोप मतलब गुम हो जाएगा। तो ये लिखना नहीं है अब, इसको कट हो जाएगा, ये कहने का अभिप्राय क्या है, कट हो जाएगा, ठीक है। तो ए और फिर क्या जोड़ूंगा, तय, तय को ए ले लिया, इसमें ए आ गया, ये ये डंडा हट गया तो ए हो गया, फिर ये विसर्ग भी हट जाएगा और फिर क्या लिख दूंगा, ए लिख दूंगा और ये लिख दूंगा एव, अतएव, ठीक है, क्या लिख दूंगा, अतएव, ठीक है दोस्तों। इसी तरह से आपको ये करना है, पय योग आदि, पयादि, ततय योग एव ततैव, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, रूल नंबर नेक्स्ट करते हैं हम। रूल नंबर छह हो गए, अब बात करते हैं रूल नंबर सात की। किसकी बात करते हैं? रूल नंबर सात की बात करते हैं। रूल नंबर सात की बात, ए आ गया और साथ में सामने क्या होगा, फिर ए आएगा। इधर ए आया, ए के अलावा स्वर था तो लोप हुआ था, लेकिन अब फिर ए आएगा, लेकिन सामने क्या होगा, सुन लो मेरी बात, ए भी होगा, यानी यहाँ ए के अलावा था तो यहाँ ए भी होगा, लेकिन साथ में सघोष व्यंजन, सघोष व्यंजन होंगे। सघोष क्या होंगे? व्यंजन होंगे। क्या होंगे दोस्तों? सघोष व्यंजन। तो इसका क्या बन जाएगा, दो तरीके से बता रहा हूं। इसका अगर आप शॉर्टकट तरीका देखो तो इसका बन जाएगा इन दोनों का ओ। क्या बन जाएगा दोस्तों? ओ बन जाएगा। क्या बन जाएगा? एक तो तरीक ये है, या तो ओ याद रख लो, या फिर क्यों बनेगा मैं बताऊं। इसका बनता है ऊ। क्या बनता है? ऊ बनता है दोस्तों। इसका क्या बनता है? ऊ बनता है। तो जब ए और ऊ, इधर क्या बना, ये ए, ए रह गया, और अब ए और ऊ मिलकर क्या बनते हैं दोस्तों? ए और ऊ मिलकर क्या बनते हैं? ओ बनते हैं। ए और ऊ क्या बनते हैं? ओ बनते हैं। ठीक है मेरी बात, क्या बनते हैं? ए और ऊ, ओ बनते हैं। और सामने क्या है? सामने क्या है? सामने क्या होना चाहिए? ए होना चाहिए और सघोष व्यंजन, सघोष व्यंजन। ठीक है दोस्तों, ये रूल मान लो, ये सेम ही लिखा है मैंने, ये तो नहीं है, कहने का मतलब ओ बन जाता है। ठीक है, देखते हैं अब कर से, कैसे करते हैं। जैसे कि हम उदाहरण लिखते हैं, जैसे मन योग अभिलाषा, क्या लिखते हैं इससे? मन योग, मन योग अभिलाषा, मन योग अभिलाषा। क्लियर मेरी बात? मन योग अभिलाषा। तो इसको करके देखते हैं। क्या मैं, मैं को तोड़ूंगा, इधर रख दिया, न को अब तोड़ना पड़ेगा, निकलेगा ए। क्या निकलेगा? ए निकलेगा। क्या निकलेगा दोस्तों? ए। और फिर क्या लगा? विसर्ग। फिर प्लस में क्या आया? ए। क्या आया? ए। बात क्या हो रही है? सघोष व्यंजन है, ए आ गया ना खुद ही। फिर क्या है? भीलाषा, भीलाषा। ठीक है, क्लियर मेरी बात। अब हमें क्या करना था, शॉर्टकट तरीका बताया था, इसको क्या मान लो? ओ मान लो। क्या मान लो दोस्तों? ओ। क्या मान लो? ओ मान लो। ठीक है, सामने क्या बचा? ए। इधर क्या बचा? भीलाषा, भीलाषा। ठीक है, इधर क्या बचा? न।
इधर क्या बचा? मैं। आप देख लो, ठीक है। ओ मानना कैसे है? उ, ए और उ, क्योंकि विसर्ग का उ बनता है और इसका ए, ए और उ मिलकर क्या बन जाते हैं? ओ बन जाते हैं। जोड़ो, सबसे पहले क्या लिखूंगा? मैं, फिर इस न को लेकर आऊंगा, न को मैं पूरा लिख दूंगा, ये डंडा हटा दूंगा, डंडा हटाऊंगा तो ये ए क्या है मेरा, ये ए क्या है, इसमें शामिल हो गया। अब बचा क्या, बची क्या? ओ की मात्रा बची है, तो वो किस में जोड़ दूंगा? इसी में। प्लस क्या है? ए। तो क्या ए हटा सकते हो? दोस्तों सुन लो मेरी बात ध्यान से, ये ए अगर आपको लिखना ही है तो आप ऐसे लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो? ऐसे, मनोभिलाषा, आगे भिलाषा, ठीक है। तो ये नाम भी सही है और ये नाम भी सही है, दोनों सही है। ए ना लिखो तो भी चलता है, मनोभिलाषा गलत नहीं होगा आपका, ठीक है। पेपर में मैटर करता है कौन सा आता है। मनोभिलाषा दोनों सही हैं, ठीक है, आप अपनी मर्जी से लिख सकते हो। उदाहरण और कुछ दे देता हूं मैं आपको, ठीक है। जैसे मनोज आप लिख सकते हो, आप खुद करके देख सकते हो, मनोज, सरोज, ठीक है, क्या है? मनोज, सरोज, सरोरूह, सरोरूह, ठीक है। इसी तरह से वयोवृद्ध, वयोवृद्ध, ठीक है। इस तरह के आपको उदाहरण, प्रथमोध्याय, ये कुछ उदाहरण हैं, आप खुद करके देखिए इसी तरह से सेम तोड़ तोड़ के, ठीक है। मनोज का क्या होगा देख लो, मन योग जय, मन योग जय, क्योंकि ओ तो इसके कारण बनाना है, ए और उ मिलकर ओ बनाए ना, तो ये जय आगे हो गया। सर योग जय सरोज, सर योग रूह है। आगे क्या है? आगे है ये वय योग वृद्ध, ठीक है। प्रथमोध्याय, प्रथमे योग अध्याय, ठीक है दोस्तों, क्या है? प्रथम योग अध्याय। तो ये बात आप ध्यान रखें थोड़ी सी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे देखिएगा दोस्तों, नेक्स्ट जो हमारा आता है वो है रूल नंबर आठ। कितने रूल हो गए? सात हो गए। रूल नंबर आठवां क्या कहता है? अभी हमने क्या किया, ए के साथ सघोष और ए खुद। अब ए के साथ, ए के अलावा बात करेंगे, ए के अलावा अगर सामने सघोष हो, यानी रूल नंबर आठ क्या कहता है, ए तो हो और साथ में विसर्ग भी हो, लेकिन सामने ए के अलावा देखिए ए नहीं होना चाहिए, ओनली क्या होना चाहिए, ओनली क्या होना चाहिए, सामने सघोष होना चाहिए। वो सघोष कोई भी हो सकता है, सघोष, ठीक है, सघोष वर्ण होने चाहिए सामने। क्या होने चाहिए, सघोष वर्ण। तो क्या होगा इसका, क्या हो सकता है मुझे बताइए। सॉरी, ए के अलावा, ठीक है, मैंने ये वो सेम वाला यही लिख दिया। मैं क्या कह रहा था, मान लीजिए ये है ए के अलावा कोई स्वर होता है, यहाँ ए के अलावा स्वर हो, यानी दस के दस हो और फिर क्या हो, विसर्ग हो, फिर क्या हो दोस्तों, विसर्ग हो, और सामने क्या हो, सघोष हो, सामने क्या हो, सघोष वर्ण, सघोष वर्ण हो, यानी ए के अलावा हो और फिर क्या हो, विसर्ग हो, सामने क्या हो, सघोष वर्ण हो, तो इसका क्या बन जाता है पता है क्या दोस्तों, इसका बन जाता है रे का आगम हो जाता है। क्या आ जाता है, रे का आगम हो जाता है, रे का आगम हो जाता है। उदाहरण देखिए, जैसे कि निर्धन, उदाहरण देखना, निर्धन पहला उदाहरण, दूसरा नियोगधन, इसका तो खैर बाद में करूंगा मैं, एक निरक्षर, एक निराशा, निराशा, निरक्षर, ठीक है, इस तरह के उदाहरण। यजुर्वेद, यजुर्वेद करके देखते हैं, चलो निर्धन करते हैं, कैसे पता चलेगा भाई, रे है ना, रे ऊपर है कि नहीं टंगा हुआ, ये देखो ये रहा, मैं ऐसे लिखता हूं, ये पहचान ही मान लो, ठीक है, इनमें क्या है देख लो, रे रे और इधर ये टंगा हुआ इधर, तो इनको काट दो एक बार। तो यहां क्या करूंगा मैं, नी और फिर लगाऊंगा विसर्ग योग धन, क्या बन गया, निर्धन। ठीक है दोस्तों, क्या बन गया, निर्धन। तो तैत है ध, तीसरा चौथा पांचवा होता है ना सघोष, तो, तो न के आगे निकला हमारा ई, क्या निकला, छोटी ई निकला, फिर क्या निकली, विसर्ग, फिर क्या निकला, धन, और फिर क्या निकला, न। ठीक है दोस्तों, अब विसर्ग का क्या बनेगा, रे, क्या बनेगा, रे बनेगा। तो अब जोड़ दो इनको, तो न, ठीक है, फिर ई की मात्रा जोड़ूंगा, ये बन गया, फिर इधर रे बच गया, रे आधा रह गया, इलाज नहीं है तो इसके ऊपर आएगा, और ये क्या होगा, निर्धन। इसी तरह से निराशा का क्या हो सकता है, तोड़ के देखिए, निराशा का क्या हो सकता है, निराशा का नी योग आशा, निराशा, ठीक है, नियोग आशा। कैसे होगा, हम बात क्या कर रहे हैं, सघोष वर्ण है ना ए बी, तो न को तोड़ोगे तो क्या बनेगा, छोटी ई निकलेगा, फिर ये निकलेगा, फिर आ निकलेगा और फिर सा निकलेगा। तो ई ये विसर्ग का क्या बन जाएगा, र बन जाएगा। इधर क्या हो गया, न मिलाया नी, इधर ये र क्या है, र को पूरा कर देंगे ना हम, क्यों इसमें ए है तो र पूरा हो गया, आ की मात्रा लग गई और ये लो निराशा। ठीक है दोस्तों, इसी तरह से निरक्षर का क्या होगा, नी योग अक्षर, नी योग अक्षर, क्योंकि ये पूरा है, देख लो चाहे पूरा है तो इसके अंदर अक्षर निकल के आएगा। यजुर्वेद, यजु योग वेद, यजु योग वेद। इस तरह से ये हमारा रूल नंबर आठ हम कंप्लीट करेंगे। क्या ए आ के अलावा कोई स्वर होता है? तो ये हमारे रूल नंबर कितना था दोस्तों, आठ नंबर रूल था। अब नौवें रूल को हम देखेंगे, ध्यान से देखना। नाइन नंबर रूल को, अगर ई है या ऊ है, क्या है, ई है या ऊ है, और सामने हो क्या, रे, सामने क्या हो, रे हो, रे वर्ण हो तो क्या है, ई तो ई है, ऊ है और फिर विसर्ग है और सामने क्या है, रे है, तो ध्यान रख लेना विसर्ग का तो हो जाएगा लोप दोस्तों, क्या हो जाएगा लोप, ये तो चला जाएगा और इसका बन जाएगा बड़ा ऊ और इसका बन जाएगा बड़ी ई। ठीक है, क्या बन जाएगा इसका, बड़ा यू, और इसकी एक की क्या बन जाएगी, बड़ी ही। जैसे उदाहरण लेते हैं निर प्लस योग, उदाहरण देखो, निर प्लस रोग, तो देखिएगा निर प्लस रोग करूंगा तो यहां निकालूंगा नई, फिर मेरे पास आया रे, रे को मैं करूंगा आधा, क्या होगा, न को मैं क्या करूंगा आधा, <coughs> सॉरी ये है नी प्लस रोग। तो यहाँ क्या देखो न आ गया, न के पास हमारे क्या पास आई छोटी ई, और फिर क्या निकला विसर्ग, और फिर क्या निकला रे, फिर क्या निकला ओ, आधा किया तो, और फिर क्या निकला ग। ठीक है, तो अब क्या करेंगे न, अब जब आपको पता है ई का क्या बन जाता है बड़ी ई, कैसे बनेगा, क्योंकि सामने र है। ठीक है, इसका बड़ी ई बन गया, इधर क्या बन गया न, विसर्ग का हो गया लोप तो ये बच गया, रे को मैं पूरा लिख दूं तो बनेगा रो, और फिर क्या है ग। इसी तरह से अब हम क्या करेंगे, इसको पूरा लिखेंगे, न, न में बड़ी ई की मात्रा लगाई नी, और फिर क्या बन गया रोग, निरोग। ठीक है दोस्तों, इस तरह से हम इसको करते हैं।
दूसरा उदाहरण देखते हैं दोस्तों, दूसरा उदाहरण देखते हैं, जैसे कि नीरस हो गया। कुछ उदाहरण लिख देता हूं, नीरस, नीरज, ठीक है, कुछ उदाहरण हैं मेरे पास, नीरव, इस तरह के उदाहरण आप भी लिख सकते हो। तो सुनो मेरी बात, इसको भी अगर करना है आपको तो क्या करोगे, छोटी नी लिख दो इसमें, नी योग रस, क्या होगा इसका, नी योग रस, इसका क्या होगा, नी योग रज, इसका क्या होगा अगले का, नी योग रव। अब करके आप खुद देख लेना इसका, इसी तरह से सेम आपको करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अहन की संधि पर। अहन की संधि रूल नंबर दस, ये दस रूल नंबर है, यहां पर हम करेंगे रूल नंबर दस। क्या है, अहन की संधि, जिसे हम नाम देते हैं अहन की संधि। दोस्तों इसके अंदर क्या होता है पता है, जब हमारे सामने क्या हो, अहन हो और सामने र वर्ण हो, क्या हो, अहन हो हमारे सामने और सामने क्या हो, र वर्ण हो, क्या हो सामने, र वर्ण हो, तो अहन तब्दील हो जाता है अहो में। किस में तब्दील हो जाता है दोस्तों, अहो में तब्दील हो जाता है। जैसे कि अहन योग, अहन योग रात्रि, अहन योग रात्रि। तो दोस्तों ये रात्रि है, निशा है, निशा का निश हो जाता है, रात्रि का रात्र हो जाता है। अहन किस में बदलेगा, अब आपको देखो र आया ना सामने, तो अहन किस में बदलेगा, अहन बदलेगा अहो में। अहो योग, अहो योग रातर, ठीक है, रात्रि को रात्र में बदल देंगे। और इसका क्या अब जोड़ोगे तो क्या हो जाएगा, अहो रात्र। ठीक है दोस्तों, ये है हैंस की संधि, इस तरह से ही होती है। रात्रि को हम रात्र लिख देते हैं। एक नेक्स्ट रूल है इसके अंदर कि अहन के र के अलावा आएगा ना, मतलब अगर सामने रूल नंबर ग्यारह क्या कहता है, अहन, अहन प्लस र के अलावा, र के अलावा, अलावा वर्ण हो, वर्ण हो, तो क्या है, अहन किस में बदलेगा पता है, अहर में बदल जाएगा। किस में बदल जाएगा, अहर में। किस में तब्दील होगा दोस्तों, अहर में तब्दील होगा। जैसे अहर निश, अहन योग निशा, मैं एक उदाहरण लिखता हूं, अहन योग निशा, ठीक है, अहन हन योग निशा, तो अहन जो है वो किसमें बदलेगा? अहर में बदल जाएगा, और प्लस में हो जाएगा निशा का निश, ये भी ध्यान रख लेना। तो अहर निश, ठीक है, अहर योग निश, अहर निश। अब इसको किसमें बदल देंगे? अब इसको जोड़ देंगे, क्या हो जाएगा? अहर निश, ठीक है, अहर निश, ये दोस्तों आधा है, ठीक है, अहर निश, क्या है? अहर निश, ठीक है दोस्तों, ये थी हमारी यहाँ की संधि। किसकी संधि है? अहन की संधि। अब बात करते हैं कुछ एक और, जिसे हम कहते हैं तद्भव की संधि। क्या बोलते हैं इसको? तद्भव की संधि, तद्भव की संधि। तद्भव की संधि में जैसे कभी को लिख दोगे कब योग ही, यही, यही, यह योग ही, यह योग ही। ठीक है दोस्तों, इसी तरह से एक उदाहरण और लिखते हैं, जब ही, जब योग ही, जब योग ही, क्या होगा? जबी, और वहीं का योग हो जाएगा वहाँ योग ही, और एक का होता है वहीं योग ही। ठीक है, इस तरह की हमारी संधि होती है दोस्तों, जो हमारी क्या है, तद्भव की संधि होती है। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी, अच्छी लगी है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को। फिर मिलते हैं नए टॉपिक हमारे समास के साथ। Thank you.